हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं laxmi organics के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ चुका है सामने, तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट वही आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं दिया है, तो कितने रुपीज़ का दिया है, कब तक हमारे अकाउंट में आएगा, वो भी डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो के अंदर। तो ये वीडियो ज़रूर से अंत तक देखते रहना। laxmi organics की बात करें तो इस कंपनी के results आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है, सारे के सारे रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंट है। उससे पहले एक, एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट है। कंपनी ने यहाँ पर से फाइनल डिविडेंड के तौर पर zero point seven rupees पर शेयर का इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देने का फैसला किया है और ये डिविडेंड का रिकॉर्ड डेट एक्स डेट यहाँ पर एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर आप लोगों को अपडेट कर दिया जाएगा। रही बात इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की, तो इस कंपनी का यहाँ पर से सारी चीज़ें आप लोगों के सामने, कंपनी के रिजल्ट आप लोगों के सामने, सारी अमाउंट रिजल्ट के अंदर बताई गई है वो मिलियंस में है और one million is equals to ten lakh rupees होता है। आप लोगों के सामने स्टैंडर्ड रिजल्ट अवेलेबल है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर कंपनी के results को कंपेयर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे कंपनी की इनकम के बारे में, तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का total income nine thousand one hundred three point one four million rupees का कंपनी का इनकम होता हुआ नजर आ रहा है, जो पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में एक मैसिव जंप है, जो एक बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर बात करें कंपनी का ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर परफॉर्मेंस, तो ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपनी के परफॉर्मेंस में 90% या उससे भी ज़्यादा का ग्रोथ देखने को मिल रहा है, जो भी आप लोगों को चीज़ मालूम होनी चाहिए। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के एक्सपेंडिचर के बारे में। एक्सपेंसेस की बात करें, इस कंपनी का कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंजप्शन में मेजोरिटी एक्सपेंस देखने को मिल जाता है। उसके बाद purchase of stock in trade, employees की फीस एंड अदर एक्सपेंस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस है eight thousand six hundred fifty four million rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिल रहा है। कंपनी का एक्सपेंस भी उसी तेज़ी से बढ़ रहा है जितना तेज़ी से कंपनी का इनकम बढ़ रहा है। आप लोग देख सकते हो ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपनी का एक्सपेंस बहुत ज़्यादा बढ़े है। ओवरऑल इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो net profit for periodic year यहाँ पर कंपनी का four hundred ten point thirty eight crore rupees का, sorry four hundred ten point thirty eight million rupees का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बहुत ही बड़ा मैसिव डाउनफॉल है कंपनी के नेट प्रॉफिट के अंदर। ऑलमोस्ट यहाँ पर फिफ्टी परसेंट का डाउनफॉल देखने को मिल रहा है नेट प्रॉफिट के अंदर। ये एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के results थोड़े से इंप्रूव हो रहा है और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छी तरीके से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। बाकी इस कंपनी के ईपीएस की बात करें, one point, one point five six rupees का कंपनी का ईपीएस देखने को मिल रहा है और इस कंपनी का ईपीएस में जो गिरावट आई है ये यहाँ पर से मेरे हिसाब से शॉर्ट टर्म के लिए गिरावट है, लॉन्ग टर्म में ये कंपनी अच्छा ही परफॉर्मेंस करेगी, मेरे को तो यही लगता है। रही बात इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की, देखो पिछले यहाँ पर से 2000 ये कंपनी आई 2021 में अभी अभी लिस्ट हुई है शेयर मार्केट में, पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है। ये कंपनी शेयर मार्केट में लिस्ट होने के बाद लॉन्ग टर्म में, लॉन्ग टर्म में मैं बोल रहा हूँ आने वाले 10-20 साल के अंदर ये कंपनी एक मल्टी बैगर रिटर्न कमा कर दे। शायद आप लोग ढूंढते हो ना कि यार कंपनी का यहाँ पर से एक लाख परसेंट का, Fifty percent, ten thousand percent का प्रॉफिट होना चाहिए। तो टेन थाउजेंड परसेंट का प्रॉफिट लेना है तो उतना वेट भी करना पड़ेगा। तो आप लोगों को यहाँ पर से इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर कर इस कंपनी के शेयर को ट्रैक करते रहना है। इन्वेस्टमेंट कर कर अच्छा खासा पैसा बनाकर आप लोग इस कंपनी के अंदर होल्ड करके रखना। मेरा ऐसा मानना है ये कंपनी आप लोगों को डिविडेंड के तौर पर ही अपना पैसा है वो रिफंड कर देगी, बाकी का जो भी यहाँ पर से रहेगा पैसा वो सारा का सारा प्रॉफिट के तौर पर रहेगा। तो जो आप लोग इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो तो ज़रूर से इस कंपनी के शेयर को होल्ड रखना। इन्वेस्टेड नहीं हो तो आप लोग लोअर लेवल्स के ऊपर खरीदारी करना चाहते हो तो भी करके चल सकते हो। बाकी आपको क्या लगता है वो मेरे को बताना कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आते है लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय ऑफ गुड बाय, फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.